नमस्ते बच्चो आनन टिटोरियल किर्स चैनल पर आपका स्वागत है बच्चो आज की पार साला में हम खेल के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे आप लोग अपने घर में बहुत सारा खेल खेलते हो कुछ बच्चे तो टीवी पे भी गेम खेलते हैं लेकिन मैं आज आपको ऐसे खेलो के बारे में बताऊंगी जो हम मैदान में खेलते हैं ठीक है बच्चो तो चलो आज का हमारा पार्ट है आओ खेले हम खेल के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं तो चलो बच्चो हम अपनी पार्ट साला सुरू करते हैं बच्चो आज हम खेल के बारे में जानकारे प्राप्त करेंगे तो चलो हम अपनी पाड़सला सुरू करते हैं बच्चो ये जो हमारा पहला चित्र है ये जो बच्चे खेल खेल रहे हैं इस खेल का नाम है लगोरी ये महाराश्र के गाओं का प्रिय खेल है या खेल किसी खुली जगा में दो दलों के बीच खेला जाता है बच्चो ये जो खेल है ना इसमें दो दल होते हैं दो दलों के बीच में ये खेल खेला जाता है इसमें टाइल्स या इट के साथ तुकड़े एक के उपर एक रखे जाते हैं बच्चो इस खेल में इट या टाइल्स के छोटे-छोटे साथ तुकड़े पहले सबसे बड़ा फिर उससे छोटा ऐसे करके रखा जाता है दोनों दलों के खिलाड़ी बारी-बारी से गेंद से टाइल्स या इट के टुकड़े को गिराते हैं टुकड़े गिरने पर उस दल के बच्चे भागते हैं और दूसरे दल के बच्चे उसी गेंद से उनको मार कर आउट करने की कोशिश करते हैं इस बीच पहले दल के बच्चे साथ तुकडों को फिर से एक दूसरे के उपर रखने की कोशिस करते हैं तो बच्चो ये लगोरी का खेल है अब ये दूसरा चित्र है बच्चो ये चित्र में आपको दिखाई दे रहा है बच्चे के हाथ में एक डंडा है और ये छोटी से गुली है बच्चो ये जो खेल है इसका नाम है गुली डंडा क्या नाम है गुली डंडा ये खेल बच्चो अधिकतर गाउं में खेला जाता है शहरों में भी लोग खेलते हैं लेकिन सबसे ज़्यादा ये खेल गाउं में खेला जाता है इस खेल में गड़े के दोनों किनारों पर लकड़ी की नोगदार गुली रखी जाती है इस और ये जो गुली होती है इसे डंडे से उच्छाल कर फेका जाता है आसपास खड़े खिलाडी गुली को लपकने उसे पकड़ने की ताक में रहते हैं गुली लपक लेने पर उच्छालने वाला खिलाडी आउट हो जाता है लपकना मतलब पकड़ना जो गुली को पकड़ लेता है गुली को लपक लेता है उसको पकड़ लेता है वो उचलने जो गुली को उचलता है वो खिलाड़ी आउट हो जाता है अगर किसी ने इस गुली को लपक लिया पकड़ लिया तो ये जो खेलता है ये खिलाड़ी आउट हो जाता है अत्वा दूर गई गुली वहां से फेकने पर डंडे से लगने से भी खिलाडी आउट हो जाता है आउट ना होने तक गुली उच्छालने वाला खिलाडी अपना दाओं जारी रखता है जब तक इसको कोई आउट नहीं करेगा तब तक इसको आउट नहीं होगा और खेलते रहेगा ये जो गुली को मार रहे है ना अगर आपने यहां से उसको गुली को पकड़ लिया तो ये खिलाडी आउट हो जाएगा ठीक है बच्चो तो ये गुली डंडा का खेल है किसका खेल है गुली डंडा का खेल है अब हमारा अगला चित्र है ये चित्र देखो बच्चो आपको देखकर ही समझ गया होगा ये कौन सा खेल है कबड़ी कबड़ी के खेल में दो दल होते हैं ये देखिए एक दल इधर है एक दल का खिलाडी दूसरे दल में कबड़ी कबड़ी बोलते हुए जाता है जैसे ये बच्चा इस दल का है वो कबड़ी बोलते बोलते इस दल में गया हुआ है वहाँ एक ही सास में ये सब्द बोलते हुए दूसरे दल के खिलाडी को चुकर उसे आउट और अपने पाले में लोट आने का प्रत्न करता है यह जो गया है कि कबड़ी कबड़ी बोलते वे जाएगा और यहां से किसी को आउट करके वापस आएगा आउट करने की कोशिश करता है और फिर अपने मैदान में वापस आ जाता है या खेल खुले हुए मैदान में खेला जाता है ये जो खेल है ना इसे हम घर में नहीं खेल सकते हैं इसे खुले मैदान में खेला जाता है अब हमारा अगला चित्र है ये चित्र देखकर आपको समझ में आगया बच्चो ये क्या है बोलो बोलो क्रिकेट, बैड बॉल, क्रिकेट तो सभी बच्चों को बहुत पिसंद होता है है ना, बच्चों ये जो क्रिकेट का खेल है, इसमें भी दो दल होते हैं प्रते दल में 11-11 खिलाड़ी होते हैं एक दल गेंद बाजी और जो दूसरा दल है, वो बल्ले बाजी करता है जो एक दल है वो लो क्या करेंगे? बल्ले बाजी करेंगे और दूसरा गेंद बाजी गेंद फेकेगा और दूसरा दल उसे मारेगा ये जो क्रिकेट का खेल है या मैदाने खेल है इसे हम मैदान में खेलते हैं जो पिछ पर खेला जाता है अधिक रंग बनाने वाले दल को विजय होती है इन दोनों टीमों में जो जादा रंग बनाता है वो जीत जाता है उसकी विजय होती है या खेल रबर तेनीस अत्वासी जन बॉल से खेला जा सकता है तो बच्चों आज हमने लगोरी, गुली डंडा, कबड़ी और क्रिकेट चार खेलों के बारे में जानकारी प्राप्त की है अब मैं आप से कुछ प्राश्न पूछती हूँ आप उसका उत्तर मुझे कमेंट करके बताईए और जो मेरे स्कूल के बच्चे हैं, वो मुझे वाटसब पर बता देंगे ठीक है? गुली डंडा, कहां खेला जाता है? मेरा पहला प्रश्न है बच्चों, गुली डंडा, कहां खेला जाता है? अगर आपको इस प्रश्न का उत्तराता है, तो आप मुझे कमेंट करके बताईए और जो मेरे स्कूल के बच्चे हैं, वो मुझे वाटसब पर बताएंगे ठीक है बच्चों? तो हमारी जो आज की पारसाला है, वो यहीं पर समाप्त होती है अगली पारसाला में हम कल फिर मिलेंगे अगर आप मेरे पारसाला में नए हैं, तो मेरे पारसाला को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों में ज्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि मेरी पार्ट साला का लाब सभी बच्चे ले सके ठीक है बच्चो अगले पार्ट साला में एक नए पार्ट के साथ हम फिर मिलेंगे तब तक के लिए बाई बाई बच्चो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए बच्चो अब हमारी छुटियां सुरू हो गई है लेकिन खेलने के साथ साथ हमें थोड़ा पढ़ाई भी करना बहुत जरूरी है ठीक है बच्चो तो अगली पार साला में हम कल फिर मिलेंगे तब तक के लिए बई बच्चो थैंक यू फार वाचिंग